हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के साइंस यानी कि विज्ञान के क्रेश कोर्स का सातवां पार्ट को देखेंगे और इस वीडियो में हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण objective क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं जो अभी तक कुछ भी स्टूडेंट पढ़ाई नहीं किए हैं ना, कोई ऐसा स्टूडेंट है जो कुछ भी पढ़ाई नहीं किए हैं तो ऑब्जेक्टिव के माध्यम से आप जो है ना साइंस में अस्सी में अस्सी लाएंगे, मेरा गारंटी है। क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग वैसे वैसे objective क्वेश्चन को करें कवर करेंगे जो आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप भी इस बार Matric परीक्षा देने वाले हैं ना तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप उससे पहले हमारे चैनल पर नए आए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि फ्यूचर में जब भी कोई लाइव क्लास हो तो आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। देखिएगा क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोटीन का पाचन शुरू होता है, यानी कि प्रोटीन का पाचन जो है ना कहाँ पे शुरू होता है। ऑप्शन ए में आपका जो ग्रास नली में या फिर अमाशय में या फिर ग्रास नली में या फिर अग्नाशय में। तो दोस्तों प्रोटीन का पाचन जो है ना अमाशय में होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जिसे हम लोग स्टोमेच या फिर पेट कहेंगे। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दो, दो नंबर प्रश्न जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि पाचन की क्रिया पूर्ण होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अग्नाशय में या फिर बड़ी आंत में या फिर छोटी आंत में या फिर ग्रास नली में। तो दोस्तों पाचन की क्रिया जो है ना छोटी आंत में पूर्ण होती है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे तीसरा प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि छोटी आंत की दीवार में पाए जाने वाली ग्रंथियों के स्राव को क्या कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आंत्रस्राव, आंत्ररस या फिर जठर रस या फिर सक्कम एंटेरिकस, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ सभी। तो दोस्तों छोटी आंत की दीवार में पाए जाने वाले ग्रंथियों के स्राव को हम लोग आंत्ररस कहते हैं, जठर रस कहते हैं और इनके साथ साथ सक्कस एंटेरिकस कहते हैं, यानी कि ये सभी कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौथा प्रश्न को देखिएगा कि मनुष्य के मुख गुहा में कितने जोड़े लाल ग्रंथियां पाई जाती है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चार या फिर एक या फिर दो और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ तीन। तो दोस्तों मनुष्य की मुख गुहा में जो है ना तीन जोड़ी लाल ग्रंथियां पाई जाती है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि अमाशय के अग्रभाग को क्या कहा जाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है पाइलोरिक या फिर कार्डियक या फिर फुंडिक और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है एपिग्लोटिस। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं कि अमाशय के अग्रभाग को जो है ना आ, क्या कहा जाता है। तो दोस्तों अमाशय के अग्रभाग को कार्डियक अमाशय कहा जाता है, यानी कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के साइंस के क्रेश कोर्स का सातवां पार्ट में हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण चालीस ऑब्जर्व क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं और इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के बाद आपके फाइनल Matric बोर्ड परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न जो है ना हूबहू देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये चालीस प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना हो ना तो प्लीज़ दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा और उसे आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। और इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के बाद लास्ट में आपको कमेंट करके भी बता देना है कि ये चालीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे छह नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि अम्ल का पीएच मान होता है, यानी कि अम्ल का पीएच मान कितना होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया सात से कम या फिर सात से अधिक या फिर सात, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ चौदह। तो दोस्तों जिस भी विलयन के पीएच का मान सात से कम होता है तो उसे जो है ना अम्लीय माना जाता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों उदासीन विलयन की पीएच का मान जो है ना सात होता है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि सभी जीव जंतुओं के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत है। ऑप्शन ए में आपका दिया ग्रह या फिर चंद्रमा या फिर सूर्य, और ऑप्शन डी में आपका दिया कोयला। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं जितने भी जीव जंतु है ना उनके लिए जो ऊर्जा का अंतिम स्रोत जो होगा ना सूर्य होगा, यानी कि सूरज होगा। और दोस्तों ये सूर्य से जो है ना कौन सी विटामिन की प्राप्ति होती है, तो दोस्तों सूर्य से जो है ना विटामिन डी की प्राप्ति होती है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब देखिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में कौन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ C two H five O H या फिर C six H six O six या फिर C six H twelve O six, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ सी सिक्स एच सिक्स। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं ग्लूकोज का जो अनुसूत्र होता है ना या रासायनिक सूत्र जो होता है ना C six H six O six होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा कि अमीबा में अधिकांश पोषण कैसा होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपका दिया शाकाहारी या फिर अंतर्ग्रहण या फिर सर्वाहारी, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ स्वपोषण। तो दोस्तों अमीबा में अधिकांश पोषण जो है ना अंतर्ग्रहण होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों अमीबा अपना भोजन किसके द्वारा पकड़ता है, तो दोस्तों कुटबात के द्वारा अमीबा अपना भोजन को शिकार करता है। अब देखिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसकी उपस्थिति के कारण पौधे का रंग हरा होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया क्लोरोफिल के कारण या फिर ल्यूकोप्लास्ट के कारण या फिर फाइटोक्रोम के कारण, और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्लोरोफिल के कारण किसी भी पौधे का रंग जो है ना हरा होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा कि निम्नलिखित में कौन अनैच्छिक क्रिया नहीं है। तो सबसे पहले आप लोग को बता देते कि अनैच्छिक क्रिया क्या होता है कि ऐसी क्रिया जो अपने इच्छा के अनुसार नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। अनैच्छिक क्रिया उसको कहेंगे जो अपने इच्छा के अनुसार कंट्रोल नहीं कर सकते, उसको हम लोग अनैच्छिक क्रिया कहते हैं। तो यहाँ पे वमन मतलब उल्टी होता है, उल्टी हो गया, चबाना हो गया और आपका लार का आना, ये तीनों जो है ना अनैच्छिक क्रिया के उदाहरण है, लेकिन हृदय का धड़कना यह आपका अनैच्छिक क्रिया का उदाहरण नहीं है। वमन, चबाना और लार का आना, ये तीनों को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन हृदय का धड़कना को हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। इसीलिए जो है ना यह एक प्रकार का अनैच्छिक क्रिया के उदाहरण नहीं है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा है कि अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र माना जाता है। तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर जो है ना किसको माना जाता है अनैच्छिक क्रियाओं का, वही आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में आपका दिया सेरिब्रम या फिर मेडुला, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है ऑप्टिक पाली, और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से सभी। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं कि अनैच्छिक क्रियाओं का जो नियंत्रण केंद्र माना जाता है ना किसे माना जाता है, मेडुला को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि सबसे जटिल मस्तिष्क कौन है। वो ऑप्शन ए में आपका दिया पशुओं का या फिर जलीय जीवों का, और ऑप्शन सी में आपका दिया मनुष्य का या फिर पक्षियों का। तो दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं सबसे जटिल मस्तिष्क जो होता है ना पशुओं का होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल से बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेरुरज्जु के आघात से क्या हो सकता है। ऑप्शन ए में आपका दिया मधुमेह या फिर घंगा, और ऑप्शन सी में आपका दिया बौनापन या फिर लौका। तो दोस्तों यहाँ पे लकवा है, ठीक है। दोस्तों मेरुरज्जु के आघात से जो है ना लकवा हो सकता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उच्च स्तर के जीवों में विकसित तंत्रिका तंत्र होता है, जिसमें होता है क्या होता है, मस्तिष्क होता है या फिर स्पाइनल कॉर्ड होता है या फिर तंत्रिकाएं होता है, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से सभी। तो दोस्तों उच्च स्तर के जीवों में जो विकसित तंत्रिका तंत्र होता है ना क्या, क्या मस्तिष्क में होता है और स्पाइनल कॉर्ड में होता है, ठीक, स्पाइनल कॉर्ड में होता है और इनके साथ साथ तंत्रिकाएं में भी होता है, यानी कि ये सभी में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, और दोस्तों चैनल पर नए आए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि दो न्यूरॉन के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया डेंड्रॉन या फिर सिनेप्स या फिर एक्सॉन, और ऑप्शन डी में आपका दिया डेंड्राइट्स। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं दो न्यूरॉन के खाली स्थान यानी कि मध्य खाली स्थान को हम लोग जो कहते हैं ना सिनेप्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आधुनिक आवर्त सारणी के क्षैतिज कतारों निम्नलिखित में क्या कहलाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपका एडवांस पीरियोडिक टेबल होता है ना उसमें क्षैतिज कतारें जो होता है ना क्या कहलाता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आवर्त या फिर समूह, और ऑप्शन सी में आपका दिया कोष या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतारें आवर्त कहलाता है, और दोस्तों उदर्ग कतारे को हम लोग क्या कहते हैं, समूह कहते हैं उदर्ग कतारे को। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 18 नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे कम अभिक्रियाशील है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एल्यूमिनियम या फिर जिंक या फिर फेरम, और ऑप्शन डी में आपका दिया मैग्नीशियम। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे कम अभिक्रियाशील होगा ना, एल्यूमिनियम, जिंक और मैग्नीशियम के तुलना में सबसे कम अभिक्रियाशील जो होगा फेरम हो जाएगा, यानी कि लोहा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 19 नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि सोडियम की परमाणु संख्या है, यानी कि सोडियम की जो परमाणु संख्या होता है ना कितना होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया ग्यारह या फिर चौदह या फिर सत्रह और ऑप्शन डी में आपका दिया बीस। तो दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं जो सोडियम होता है ना उसका जो एटॉमिक नंबर होता है ना ग्यारह होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 20 नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य होते हैं, क्या होते हैं, अम्लीय धातु या फिर अक्रिय गैस या फिर क्षार धातु, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ मिश्र धातु। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के जो सदस्य होते हैं ना क्षार धातु होते हैं। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे 21 नंबर प्रश्न को देखिएगा कि निम्नलिखित में सबसे भारी धातु कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ लिथियम या फिर यूरेनियम या फिर सीजियम या फिर आयरन। तो दोस्तों दुनिया का जो सबसे भारी धातु होता है ना यूरेनियम होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न को देखिएगा कि सोने की परमाणु संख्या है, यानी कि सोना की जो परमाणु संख्या होता है ना कितना होता है, 79 होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि पोटेशियम की परमाणु संख्या होता है, ऑप्शन ए में आपका दिया सत्रह या फिर अठारह या फिर उन्नीस और ऑप्शन डी में आपका दिया बीस। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं पोटेशियम की जो परमाणु संख्या होता है ना आ, कितना होता है, तो दोस्तों उन्नीस होता है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है ना आपके फाइनल Matric बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि कौन सी धातु को चाकू से आसानी से काट सकते हैं, तो दोस्तों आपका लिथियम होता है, सोडियम होता है, आपका पोटेशियम, ये तीनों धातु को जो है ना हम लोग चाकू से आसानी से काट सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि कार्बन के दो अपरूप के अलावा तीसरा अपरूप का नाम बतावे, यानी कि जो कार्बन के यहाँ पे टोटल तीन अपरूप होते हैं, हीरा होता है, ग्रेफाइट होता है और फ्लोरीन कार्बन होता है। तो यहाँ पे जो कार्बन के दो अपरूप के अलावा जो तीसरा अपरूप होता है ना हीरा होता है, यानी कि सॉरी यहाँ पे आप लोग को बता देते हैं कार्बन के तीन अपरूप के अलावा जो जो तीसरा अपरूप को माना जाता है ना उसको हम लोग हीरा कहते हैं, यानी कि यहाँ पे हम लोग ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि कार्बन की यौगिकों की संख्या लगभग कितना होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दो मिलियन है या फिर तीन मिलियन है या फिर चार मिलियन है, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एक मिलियन है। तो दोस्तों कार्बन की यौगिकों की जो संख्या लगभग होता है ना कितना होता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हमको जो है ना कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप लोग इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है।
अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न 26 नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि हीरा और ग्रेफाइट कार्बन की क्या है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ समायवी या फिर समस्थानिक या फिर बहुलक और ऑप्शन डी में आपका दिया अपरूप। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं हीरा और ग्रेफाइट जो कार्बन के होते हैं ना अपरूप होते हैं, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे 27 नंबर प्रश्न क्या करा है कि ताम्र और टीन के मिश्रित धातु को क्या कहते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया पीतल या फिर कांसा या फिर सोल्डर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ड्यूरालुमिन। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं ताम्र और टीन के मिश्रित धातु को हम लोग क्या कहते हैं, कांसा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों ये पीतल किसका मिश्रित धातु होता है, तो दोस्तों जिंक और सी यानी कि कॉपर का मिश्रित धातु होता है पीतल। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि सीसा और टिन के मिश्रित धातु को क्या कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सोल्डर या फिर स्टील या फिर गन मेटल और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है उपधातु। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं सीसा और टिन को जब मिलाया जाता है तो सोल्डर बनता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा कि निम्न में कौन अधातु विद्युत का सुचालक है। ऑप्शन ए में आपका दिया ग्रेफाइट या फिर कॉपर और ऑप्शन सी में आपका दिया हीरा या फिर सल्फर। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं अधातु जो विद्युत का सुचालक यानी कि जो गुड कंडक्टर है ना ग्रेफाइट एक प्रकार का अधातु है, ये अधातु होते हुए भी जो है ना विद्युत का गुड कंडक्टर है, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट का गुड कंडक्टर ग्रेफाइट को माना जाता है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न कि निम्न में से किस धातु को किरोसिन में डुबोकर रखते हैं। ऑप्शन ए में आपका था सोडियम को या फिर मैग्नीशियम को या फिर जिंक को या फिर मेलेडिनियम को। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं जो सोडियम एलिमेंट होता है ना इसको हम लोग किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं, यानी कि यहाँ पे हम लोग ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के साइंस का क्रैश कोर्स का सातवां पार्ट को देख रहे हैं और इस पार्ट में हम लोग ऐसे ऐसे ऑब्जर्व क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं जो आपके फाइनल Matric बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसमें जो हम लोग 40 वस्तुनिष्ठ ऑब्जर्व क्वेश्चंस को सेलेक्ट किए हैं ना, ये सभी प्रश्न आपका एन सी ई आर टी के न्यू पैटर्न पर आधारित है। और दोस्तों ये 40 प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना होना तो प्लीज़ दोस्तों उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा। और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे 31 नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत बार आपके फाइनल Matric बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है कि निम्न में कौन अधातु पानी में डुबोकर रखी जाती है। ऑप्शन ए में आपका दिया सफेद फास्फोरस या फिर लाल फास्फोरस या फिर सल्फर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है आयोडीन। तो दोस्तों जो सफेद फास्फोरस होता है ना इसको हम लोग पानी में डुबो कर रखते हैं क्योंकि वो वायुमंडल के यानी कि वायु के संपर्क में आने में ये इसमें ऑटोमेटिकली आग पकड़ लेता है। और दोस्तों माचिस का जो तीली होता है ना उसमें जो आ, क्या रहता है तो दोस्तों लाल फास्फोरस रहता है, इसे आप लोग को याद रखना है।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि निम्नांकित में से कौन उपधातु है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एफ ई या फिर सी यू या फिर एन आई और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एस बी। तो दोस्तों एस बी एक प्रकार का क्या होता है, उपधातु होता है जिसे हम लोग एंटीमनी कहते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्वेश्चन से एक रहा है कि जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ तापीय ऊर्जा को या फिर नाभिकीय ऊर्जा को या फिर सौर ऊर्जा को और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ स्थितिज ऊर्जा को। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं जो जल विद्युत संयंत्र होता है ना, जल विद्युत संयंत्र सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जीवाश्म ईंधन ऊर्जा का कैसा स्रोत हो सकता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अनवीकरणीय स्रोत या फिर नवीकरणीय स्रोत या फिर दोनों प्रकार के स्रोत और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ सभी कथन सत्य है। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं जीवाश्म ईंधन क्या होता है कि जीव जंतुओं से जो प्राप्त ईंधन होता है, जैसे कि आपका पेट्रोलियम हो गया, ठीक है, प्राकृतिक गैस हो गया, एलपीजी गैस हो गया, ठीक है, ये सब क्या होता है, जीवाश्म ईंधन होता है। तो ये आने वाले समय में क्या होगा, समाप्त हो जाएगा, यानी कि इनका भंडारण सीमित है, इसीलिए इसको हम लोग अनवीकरणीय स्रोत कहेंगे। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पैंतीसवें प्रश्न को देखिएगा कि जीवाश्म ईंधन के जलने पर कौन सी गैस मुक्त नहीं होती है। ऑप्शन ए में आपका दिया ऑक्सीजन गैस या फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस या फिर सल्फर डाइऑक्साइड गैस या फिर नाइट्रोजन गैस। तो दोस्तों जब भी आप लोग जीवाश्म ईंधन को जलाते हैं ना तो इसके फलस्वरूप जो ऑक्सीजन गैस होता है ना, या ऑक्सीजन गैस मुक्त नहीं होती है, यानी कि जीवाश्म ईंधन को जलाने के लिए ऑक्सीजन गैस की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन ऑक्सीजन गैस जो है ना मुक्त नहीं होती है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए है ना तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे छत्तीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि कुल ऊर्जा खपत का कितना प्रतिशत पवन चक्कियों से प्राप्त होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ दस फीसदी या फिर बीस फीसदी या फिर तीस फीसदी और ऑप्शन डी में आपका दिया पच्चीस फीसदी। तो दोस्तों आप लोगों को बता देते हैं कि डेनमार्क में कुल ऊर्जा खपत का पच्चीस प्रतिशत पवन चक्कियों से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न को देखिएगा कि डेनमार्क को कहा जाता है। आप लोग को सिंपली पता होगा कि डेनमार्क को हम लोग जो है ना पवनों का देश कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि नरोडा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ राजस्थान में या फिर महाराष्ट्र में या फिर उत्तर प्रदेश में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ गुजरात में। तो दोस्तों नरोडा नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो है ना ये उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी जो है ना यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उनचालीस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया समतल दर्पण या फिर उत्तल दर्पण या फिर अवतल दर्पण और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से सभी। तो दोस्तों सौर कुकर के लिए जो है ना अवतल दर्पण का उपयोग सर्वाधिक होता है क्योंकि ये प्रकाश किरणों को जो है ना एक जगह जमा कर देती है, यानी कि अभिसारित कर देती है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है कि सौर कुकर में प्रयुक्त बर्तन प्राय निम्न में से किस रंग से पेंटेड होता है। ऑप्शन ए में आपका तो सफेद रंग से या फिर काला रंग से या फिर पीला रंग से या फिर लाल रंग से। तो दोस्तों सौर कुकर जो है ना प्रयुक्त बर्तन जो होता है ये काला रंग से पेंटेड होता है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन और बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग फाइनली क्रैश कोर्स के सातवां पार्ट में 40 काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेटिव क्वेश्चंस को देख चुके हैं। और ये 40 ऑब्जर्वेटिव प्रश्न ऐसे प्रश्न है कि जो स्टूडेंट अभी तक कुछ भी पढ़ाई नहीं किए हैं ना, तो अभी से पढ़ाई करके आप अपने बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स से पास आउट हो पाएंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ डेली रेगुलर क्लास करना होगा और जो भी क्वेश्चन अगर आपको याद नहीं होगा ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आज का एच डब्ल्यू क्वेश्चन, इसका भी जवाब जो है ना आप लोग को इसी वीडियो में कमेंट करके बता देना है कि प्रकाश संश्लेषी अंगक इनमें से कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ स्टोमाटा या फिर पत्ती या फिर हरित लवक और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ जड़। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा फटाफट से आप लोग इसी वीडियो में कमेंट करके हमें जरूर बताइए। और साथ में भी बताना है कि ये चालीस प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न का सही और सटीक उत्तर याद था। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए आए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी जो है ना अपने बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स से पढ़ के जो है ना अच्छे से अच्छे मार्क्स ला सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।